सब्सक्राइब कीजिए टेक्ना रिव्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हिंदी टेक्निकल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए अगर्स कैसे आप लोग में अभी शेक है और टेक्ना रिव्यू में आपका स्वागत है और आजके इस वीडियो में हम करेंगे शाूमी पोको एफ़ान के साथ ऑनर 8X का तो ऑनर 8X में हमें मिलता है हाई सिलिकन के रिव्यू सबसे बेटर तो वीडियो को एंड तक देखते रेंपर वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमरे इंस्टाग्राम को फॉलो कर लीजिए तो यह है ऑनर 8X और यह रहा हमारा पोको एफ़ान सो पहले हम दोनों ही फोन के अबाउट सेरीज में जाके चेक कर लेते एंड्रोइड वर्शन और जैसे आप देख सकते के ऑनर चल रहा है विद एंड्रोइड 8.1 ओडियो जहां पोको में चल रहा है एंड्रोइड 9 पाई ओके दोनों ही फोन रिस्टार्ट हो रहा है और क्लॉक पे जब 5 सेकेंड़ था तब हमने दोनों को रिस्टार्ट किया है तो नाव देखते है के कौन सा फोन पहले बूट होता है तो पहले बूट हो गया 27-5 मतलब 22 seconds में और around 20 seconds के बाद honor भी बूट हो गया तो यहां से stoppouch को side में रख लेंगे और जैसे आप देख सकते के दूसरे speed test कितार आज हमरे पास है कुछ daily using और social apps जैसे phone camera, Instagram, Twitter, Facebook, Google Maps, Adobe Premiere clip जिसमें हम दोनों phone के GPU rating speed check करेंगे, shopping apps जैसे Amazon और Flipkart, एक lightweight game, दो heavy games और clock app जिसमें हम पूरे test के time stopwatch चला के रखेंगे दोनों ही phone में, test शुरू करने से पहले जैसे आप देख सकते हैं, दोनों ही phone same wifi network से connected है, दोनों में location या फिर GPS on है और दोनों phone की background memory में कोई भी applications running नहीं है, तो test को start करेंगे clock app में जाके और दोनों में stopwatch को च और camera app again same time पे load हुा दोनों phone में चलते है Twitter पे और Twitter को यहां से चला लेते है Twitter almost same time पे load हो गया दोनों phone में, so now feeds को refresh कर लिए है Home पे tap करके और latest feed same time पे refresh हो गया, now चलते है Instagram पे और Instagram को चला लेते है 3, 2, 1 Instagram again same time पे daarl 변othyãos phone में load हो गया चले जाते है Facebook में और फेस्बुक को लोट करने में अगें सेम टाइम लिया दोनों फोन ने, तो चलते हैं मैपस पे, और जैसे आपने देखा कि गूगल मैपस थोड़ा पहले आ गया पोको में, पर मैपस चलाने के तुरंट बाद दोनों में आ गया हमारा एक्जाक्ट लोकेशन, इन्वेस ना को सिलेट करके लेके आते हमारा स्टॉपवच और यहां से स्टॉपवच को भी चला लेते हैं, ना दोनों फोन की जीपी रेंडरिंग स्टार्ट करेंगे, कंटिन्यू पर टैप करके, इन 3, 2, 1, GO! ओके तो रेंडरिंग स्टार्ट हो गया है, और ना हम वीडियो को फास्ट फॉरवड कर देंगे, पर आप देख पाएंगे दोनों फोन की रेंडरिंग स्पीड. दोसों जैसे आप देख सकते के Honor 8X की High Silicon Kirin 710, Poco की Snapdragon 845 से थोड़ा फास्ट है इन तरम्स अफ जीपी रेंडरिंग, और Honor में टेस्ट अल्मूस्ट खतम हो गया है, जहां Poco में टेस्ट अभी चल रहा है, on 75%. Honor ने टेस्ट को खतम कर लिया है 3 मिनिट 4 सेगेंड में, और अभी देखते हैं कि Poco F1 को कितना टाइम एक्स्ट्रा लगता है, रेंडरिंग टेस्ट को कम्प्लीट करने में. Finally, Poco ने टेस्ट को खतम किया है, exactly 3 मिनिट 48 सेगेंड में, और राइट ना हम यहां से स्वाप वच को हटा देंगे, और दोनों फोन में इसी सेम स्क्रीन पे डग के होम बटन पे टैप कर देंगे, और चले जाएंगे होम स्क्रीन पे, और कंटिनु करेंगे हमारा स्पीड Subway Surfers को चला के, तो यह पोको में पहले लोड हो गया Subway Surfers, पर तीन-चार सेगेंड के अंदर, Honor ने भी लोड कर लिया Subway Surfers, anyways, यहां से एक मैच चला के डारेटली होम बटन पे टैप कर देंगे, गेम को बैग्राउंड में पॉस रखके, और ना हम चले जाएंगे PUBG में, और PUBG को चला लेते हैं, in 3, 2, 1, alright, तो नाँ देखते हैं कि कौन से फोन में पहले आता है PUBG का मेन मेन्यू, पोको में पहले आ गया PUBG का मेन मेन्यू, पर एक सेगंड के अंदर Honor ने भी लोड कर लिया PUBG, anyways, तो अगेन यहां से हम PUBG को बैग्रों में रखके, होम बटन पे टैप करके चले जाएंगे हमड़े शॉपिंग अप्स में, और Amazon को दोनों ही फोन में चला लेते हैं, Amazon का होमपेज एक सेगंड पहले लोड हुआ, और बहुत ही नेगलिजबल डिफरेंस है, तो नाव चले जाते हैं, फ्लिपकर्ट अगेन सेम टाइम पह लोड हुआ दोनों ही फोन में, तो फाइनली चलाते हैं Asphalt 9 और इसे चला के देखते हैं कि किसमें पहले लोड होता है Asphalt की मेन मेन्यू. दोस्तों, surprisingly Asphalt की मेन मेन्यू को लोड करने में अगेन सेम टाइम लिया दोनों फोन ने, तो यहां से डायर्टली चला जाते हैं होम स्क्रीन पे, और यहां पी मलिटस्किंग विंडो में जैसे आप देख सकते हैं कि हमने पूरे टेस्क के टाइम साड़े पोन में चल रहा है, next is phone app, और phone app अगेन रनिंग है दोनों phone में, next is camera, camera app को भी अगेन दोनों नहीं रखा हैं अपने मेमडी में, now Twitter को यहां से चला लेता है, okay, so Twitter सिर्फ रनिंग है honor में, जहां Poco में Twitter restart हुआ है, next चलाते है Instagram, now Instagram रनिंग है Poco की background मेमडी में, और honor ने इसे restart किया है Facebook को चलाने के बाद हम देख सकते के Facebook अप रणिंग है सिर्फ और में और यह Facebook के बाद Apps जैसे Google Maps, Premiere Clip, Subway Surfers और PUBG को अपने मेमरी में रखाए सिर्फ और ने जहां पोको ने इन में से सारे अप्लिकेशन को मेमरी से हटा दिया है Shopping Apps में चले जाते हैं और Amazon को यहां से चला लेता है Amazon रणिंग है दोनों ही फोन में और नाव चलते है Flipkart में Flipkart अगेन रणिंग है सिर्फ Honor की मेमरी में तो फाइनली चलाते है Asphalt 9 और Asphalt की Main Menu हमें मिला है Honor में पर Main Menu आने के बस एक सेकंड के अंदर Honor ने भी रिस्टार्ट किया Asphalt को तो दोनों में से किसी ने भी Asphalt को अपने मेमरी में नहीं रखा है तो यह अगर बात करें पर्फॉर्मेंस की दिन दोनों ही फोन में अप उपनिंग टाइम काफियत तक सेम है क्योंकि हर एक अप्लिकेशन को दोनों ने ही अल्मोस्ट सेम टाइम पे लोट किया है अगर बात करें जीपी रेंडरिंग की तो दोनों फोन में 6GB RAM होने के बाद भी Honor की केरिन 710 रेंडरिंग में थोड़ा फास्ट है Snapdragon 845 से पर रेंडरिंग फास्ट होने के मतलब यह नहीं कि गेमिंग पर्फॉर्मेंस आपको बेटर मिलेगा Honor में क्योंकि गेम्स जैसे PUBG और Asphalt 9 को आप पोको में HDR सेटिंग में एकदम लॉक्ट 60 fps में खेल पाएंगे जहां आपको एराउंड 40-45 fps जैसा फील मिलेगा Honor में PUBG को मैक्स सेटिंग में खेलने के टाइम आप हमें बता है कि आपको स्पीड टेस्स के हिसाब से Honor 8X और पोको F1 के बीच में से कौन से बेटर लगा है और यही ताज का वीडियो गर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसके साथ हम इस वीडि करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में